नमस्कार किसान भाईयों आज के इस वीडियो में आप लोगों का स्वागत हैं किसान भाईयों अभी रभी सीजन चालू होने वाला है और इस समय मेथी की खेती करना बहुत ही मुनाफ़े वाली हो सकती है किसान भाईयों यह हमारा प्लांट देख सकते हैं इसमें हमने पहले धनिया की खेती के थे जिसमें हमें अच्छा मुनाफ़ा मिला और इस समय अब हम धनिया की जो हमारा फसल है वह खतम हो चुका है और इसमें अब हम मेथी की खेती करना चाहते हैं तो किसान भाईयों यदि आप छतिस गड़ के किसान है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत यूसफुल हो सकती है क्योंकि मैं चतिस गड़ के राज्ये के मिट्टी और जलवाई के अनुसार यहां पर मेथी की बीच का चेहन क्या हूं तो किसान भाईयों मैंने कौन से कंपनी का बीच चेहन क्या हूं उसकी वियारीटी क्या है उसका जर्मिन सन टाइप क्या है पूर लोगों ने हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके बैल आकन को भी प्रेस कर दिजिए क्योंकि हम खेती किसानी से सम्मधित इसी तरह के वीडियो लाते रहते हैं तो किसान भाजियों चलिए सुरू करते हैं तो किसान भाइयों यहां पर हम जो मेथी का बीच लाए हैं यहां महा गुजराथ सीट्स प्रावेल लिमिटेट कमपनी का प्रोडेक्ट है और इसकी नाम की बात करें तो यहां नाम ही महा गुजराथ के नाम से आता है यह देख सकते हैं जो बीच है यहां एक किलो का और यहां पहले से ही कमपनी से जो है यहां बीच उपचार होके आता है यहां पर यह दिया गया है कि इसमें थायराम 75% WDP से यहां पर यहां बीच उपचारित होके आया है अब इसकी आप लोगों को अन्बक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे और अंत में इसकी जो एक किलो क पेकिंग है इसकी कीमत क्या है वह दोताईंगे पाइग मजे ईसकी गूख से हैं महागुजरण संसोदी मेथी इहां पर यह आप देख सकते हैं तो किसान भायों अब इसके आप लोगों को unboxing and review करके दिखाने वाले हैं क्योंकि यह मैं वीडियो के सुरू में भी बोल चुका हूं, तो किसान भायों, यदि आप अच्छे भीजों का चेयन नहीं करतें, और मेती का बीज हूँ अंकुरिद नहीं हो पाता है, तो किसानों को बहुंत हानी उठानी परती है, तो किसान भाईयों जब भी आप मेथी की खेती करें तो अपने राज्ये के जलवाई और मिट्टी के अनुसार अच्छे भीजों का चेहन करें और मेरे हिसाब से तो आप रिसर्ज या संसोधित भीज का ही चेहन करें यदि आप जो लोकल या देशी भीज का चेहन करते हैं तो उसमें जो जर्मिनिसन होता है वहां बहुत ही खराब होता है और उसमें हमें बहुत ही कम जर्मिनिसन देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पर यह जो MG सीट से यह जो मेथी का भीज आता है यह पूरी तरह से संसोदित भीज है याना कि यह एक रिसर्ज भीज है और इसकी हम अभी 2-4 दिनों के बाद इसकी बुगाई करने वाले हैं और इस बीज का जो अंकुरन है वह कैसे आया इसके बारे में भी आप लोगों को पूरा जानकारी बताएंगे आने वाले समय पर इसलिए यदि चैनल पर नए है तो सस्क्राइब करके बैल आकन को भी प्रेस कर दीजे ताकि आने वाले समय पर हमारे नएने वीडियो आप लोकल या देशी बीज की बुआई कभी भी मत करें तो किसान भायों मैं उम्मीद करता हूं यह जानकारी आप लोगों को जरूर पसाना होगी जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल पर नहीं है तो सस्क्राइब कर लिजिए आज के ल